हेलो दोस्तों welcome to my channel और आज की वीडियो में हम बात करेंगे differencebetween sports game and play. दोस्तों, बहुत सारे लोगों को जो तीनों टर्म से देखने और सुनने में एक जैसी लगती है दोस्तों, लेकिन इनमें बहुत सारा डिफरेंस है। और आज की वीडियो में हम और सभी डिफरेंस को क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंटरेस्टिंग वीडियो। मैंने इधर लिख रखा, सबसे पहले हम डिफरेंट पता करेंगे sports और game के बीच में। तो मैंने इधर दो टर्म्स को लिख रखा है। तो चलिए सबसे पहले जो होता है sports, और जो sports होता है वो इंडिविजुअल इवेंट होता है दोस्तों। इसमें एक या दो पर्सन हमारे भाग ले सकते हैं और जो इसमें भाग लेते हैं sports में हम उन्हें कहते हैं sports पर्सन, और सेकंड जो इसका नेम है हम उसे कहते हैं एथलीट। तो इसके ऑपोजिट अगर हम देखते हैं तो दोस्तों वो है game. Game में जो हमारे पर्सन भाग लेते हैं हम उन्हें कहते हैं player, और game एक टीम इवेंट होता है, इसमें एक से ज़्यादा player वो भाग लेते हैं। Game में एक पर्सन से ज़्यादा भाग लेते हैं और sports में एक या दो पर्सन ही भाग लेते हैं। जो game में पर्सन होता है हम उन्हें player कहते हैं और जो sports में पर्सन खेलता है हम उन्हें sports पर्सन और एथलीट कहते हैं। आगे हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इनमें कौन-कौन से इवेंट यानी कि game शामिल है। तो चलिए उन्हें एक बार देखते हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया जो game होती है इसमें एक से ज़्यादा हमारे player भाग लेते हैं। तो इसमें कौन-कौन सी game है आइए देखते हैं। इसमें होती है दोस्तों hockey, kabaddi, kho kho, football, baseball, rugby, basketball, handball, cricket and volleyball. अब दोस्तों हम देखते हैं इनमें कितने player वो पार्टिसिपेशन करते हैं। दोस्तों हॉकी में 11, कबड्डी में 7, खो खो में 9, फुटबॉल में 11, बेसबॉल में 9, रग्बी में 15, बास्केटबॉल में 5, हैंडबॉल में 7, क्रिकेट में 11 और वॉलीबॉल में 6 player दोस्तों एक टाइम पर खेलते हैं। तो दोस्तों ये game है, game में एक से ज़्यादा player, देखो 15 तक भी player जो हमारी game है इसमें पार्टिसिपेशन करते हैं। तो दोस्तों इसके ऑपोजिट अगर हम देखें जो हमारी sports है, sports में दोस्तों जो है हमारे पास boxing, tennis, badminton, shooting, athletics, chess, martial art and TT यानी कि टेबल टेनिस। अब हम देखते हैं इनमें कितने player होते हैं। दोस्तों बॉक्सिंग में एक player हो सकता है, टेनिस में एक या दो player हो सकते हैं, बैडमिंटन में दोस्तों एक सिंगल इवेंट होता है या डबल होता है, और शूटिंग में भी दोस्तों सिंगल player वो शूट करता है। और इसके साथ हम देखते हैं एथलेटिक में दोस्तों सिंगल इवेंट होता है। अगर आप ट्रैक का इवेंट Play कर रहे हो या आप फील्ड का इवेंट में पार्टिसिपेशन कर रहे हो तो सिंगल player ही करता है। इसके साथ चेस में भी सिंगल ही होता है player, और इसके साथ मार्शल आर्ट में भी दोस्तों सिंगल player होता है। और लास्ट में हमारे पास बताया है टीटी यानी कि टेबल टेनिस में एक या दो player हो सकते हैं। दोस्तों जो हमारे पास sports होती है इसमें एक या दो पर्सन पार्टिसिपेशन करते हैं और इसके ऑपोजिट हमारी गेम होती है दोस्तों, इसमें एक से ज़्यादा तकरीबन पंद्रह जो पार्टिसिपेशन कर सकते हैं player. तो दोस्तों ये इनमें डिफरेंट है, आइए और भी बहुत सारे डिफरेंट है, ये चले उन्हें पता करते हैं। अब हम देखते हैं इनमें से और कौन कौन से डिफरेंस है। सबसे पहले है sports में। sports में दोस्तों जो हमारे इवेंट्स होते हैं वो मोस्टली इंडोर होते हैं, वो इंडोर में ज़्यादातर play और खेले जाते हैं। इसके ऑपोजिट हम देखते हैं जो हमारी गेम है उसमें जो इवेंट होते हैं वो मोस्टली आउटडोर होते हैं। इससे पहले आपको मैं जितनी भी games बताई है अगर उसमें हम देखते हैं तो मोस्टली वो आउटडोर में, फील्ड में, ओपन में खेले जाने वाले games हैं। अब हम देखते हैं जो हमारा sports पर्सन होता है उनमें कौन कौन सी स्किल वो चाहिए। जो हमारा sports पर्सन होता है उसमें फिजिकल स्ट्रेंथ चाहिए, individual skill, individual performance, individual decision. आइए देखते हैं इसे थोड़ा सा डीपली देखते हैं दोस्तों। सबसे पहले है फिजिकल स्ट्रेंथ, क्योंकि हमारा जो sports पर्सन है वो खुद ही play करेगा फील्ड में जाके, तो इसलिए उसका जो फिजिकल स्ट्रेंथ उसकी जो होनी बहुत ही ज़रूरी है, वो फिजिकल तौर पे बहुत तकड़ा होना चाहिए। और इसके साथ साथ इंडिविजुअल स्किल दोस्तों उसमें कुछ अलग सा टैलेंट होना चाहिए, उसकी जो स्किल है वो बहुत ही डेवलप होनी चाहिए, तो तभी वो अपना बेस्ट से बेस्ट दे पाएगा। और इसके साथ बेस्ट परफॉर्मेंस दोस्तों, बेस्ट sports इवेंट पे कोई भी पर्सन आके अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश करता है, क्योंकि वो इंडिविजुअल इवेंट होता है तो बेस्ट से बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश होती है। इंडिविजुअल डिसीजन दोस्तों, इसमें अकेला ही player खेलता है या दो player खेलते हैं, ज़्यादातर अकेला ही होता है। तो दोस्तों गेम के दौरान उसे जो भी डिसीजन लेना होता है वो अकेले ही लेना होता है, इसलिए बहुत ही केयरफुली डिसीजन लेना पड़ता है। तो दोस्तों और इसके ऑपोजिट हम देखते हैं हमारी गेम में, गेम में मेंटल स्ट्रेंथ की ज़रूरत पड़ती है। गेम में दोस्तों टीम इवेंट होते हैं, तो दोस्तों इसमें एक से ज़्यादा player होते हैं, तो सभी प्लेयरों का बिहेवियर हमें जज करना होना चाहिए, क्या कौन सा player क्या सोचता है, तो इसलिए इसमें मेंटल स्ट्रेंथ की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है। इसके साथ स्ट्रेटजी दोस्तों आइए एग्जांपल लेता हूँ, क्रिकेट का ही ला लो दोस्तों, जो भी रणनीति बनानी होती है वो दोस्तों सभी प्लेयरों को आपस में बैठ के बनानी होती है, तो इसलिए ये टीम इवेंट में सभी की सुननी पड़ती है। दोस्तों एक एग्जाम्पल क्रिकेट की ला लेते हैं। मान लीजिए कोई आपने स्ट्रेटजी बनानी है अगेंस्ट टीम के खिलाफ बनानी है, तो आपको पहले से ही उस टीम के बारे में पता होना चाहिए और अपने टीम की फील्ड कहाँ पे लगानी है, किसको कितने टाइम के बाद ओवर देना है, कौन सा player कितने टाइम बाद बैटिंग करने जाएगा, तो दोस्तों पहले से ही एक स्ट्रेटजी बनानी पड़ती है। तो इसके साथ जो तीसरा है कलेक्टिव डिसीजन। दोस्तों कोई भी अगर आपने डिसीजन लेना होता है तो वो आप अकेले इंडिविजुअल लेवल पे नहीं ले सकते, आपको पूरी टीम के साथ बैठकर डिसीजन लेना होता है। तो दोस्तों ये गेम इवेंट में होता है। चार नंबर पे जो हमारे पास है रिस्पॉन्सिबिलिटी। दोस्तों टीम इवेंट में रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि दोस्तों अगर मान लीजिए क्रिकेट ही है, क्रिकेट में अगर अच्छा player नहीं खेलेगा तो उसका लॉस पूरी टीम को हो जाएगा। तो दोस्तों इसलिए हर एक player की अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
ऐसा भी होता है अगर कोई एक, एक player अच्छा नहीं खेला तो पूरी टीम उस पर ब्लेम लगाती है, तू तेरी वजह से हम हार गए, तो ऐसा भी होता है। तो दोस्तों इसके ऑपोजिट अगर इंडिविजुअल में हम देखें तो खुद ही डिसीजन लेता है आदमी, अगर वो हारता भी है तो उस, उसको कोई ब्लेम करने वाला नहीं होता इस टाइम पे। तो ये दोस्तों इनमें डिफरेंस था गेम और sports में। अब हम देखते हैं इसके साथ Play है, Play में क्या डिफरेंस होते हैं, चलिए उसे देख। अब हम देखते हैं sports, गेम और Play में डिफरेंस। दोस्तों मैंने दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, एक साइड में लिखा है sports और गेम और सेकंड साइड मैंने इसके ऑपोजिट लिखा है वो है Play. अब दोस्तों समझते हैं जो Play क्या है। Play दोस्तों रिक्रिएशन गेम होती है जो हम जस्ट फन के लिए, मस्ती के लिए, टाइम पास के लिए खेलते हैं, हम उसे Play कहते हैं। और दोस्तों इसमें कोई भी रूल रेगुलेशन वो नहीं होते हैं, ये जस्ट फन के लिए, मस्ती के लिए खेली जाती है। और इसके ऑपोजिट हम देखें जो sports और गेम होता है दोस्तों, इसमें करियर बना सकते हैं। जैसे एग्जांपल हम देते हैं क्रिकेट में, क्रिकेट में सचिन है और विराट कोहली है, इन्होंने sports में, क्रिकेट में जाकर अपना प्रॉपर करियर बना लिया है, जिससे वो अपनी इनकम अर्न करते हैं और अपना जो लाइफस्टाइल है वो जीते हैं। तो दोस्तों sports और गेम में आप करियर सेट कर सकते हो। भी मस्ती के लिए आप Play करते हो उसमें करियर नहीं बन सकता। लाइक जैसे आप लूडो खेल रहे हो तो लूडो में करियर थोड़ी बन जाएगा आपका कोई। और इसके अलावा आप अगर आपको सांप सीढ़ी खेल रहे हो तो या कोई और छोटी मोटी गेम खेल रहे हो उसमें कोई करियर नहीं है, जस्ट Play के लिए, मस्ती के लिए खेलते हैं। तो चलिए हम इनमें से डिफरेंस पता करते हैं वो क्या क्या है। सबसे पहले मैंने लिखा है प्रॉपर अथॉरिटी। दोस्तों इसे मैनेज करने के लिए, sports को, गेम को मैनेज करने के लिए प्रॉपर अथॉरिटी होती है। और इसके अलावा इसके ऑपोजिट देखें तो इसमें कोई अथॉरिटी नहीं होती क्योंकि रिक्रिएशन गेम होती है। और दोस्तों इसमें अंपायर और रेफरी होते हैं जो टाइम टू टाइम गेम में डिसीजन देते रहते हैं ताकि जो गेम प्रॉपर ठीक ढंग से वो चल सके। और इसके ऑपोजिट Play में कोई भी अंपायर रेफरी ऐसे नहीं होता, प्रॉपर जैसे मस्ती के लिए खेले जाते हैं। थर्ड है हमारे पास इसमें रूल और रेगुलेशन होते हैं। दोस्तों sports में और गेम में प्रॉपर रूल एंड रेगुलेशन होते हैं, उसके हिसाब से गेम Play की जाती है। अगर कोई रूल रेगुलेशन को तोड़ता है तो उसे कार्ड भी मिल जाते हैं, तो कई बार player बाहर भी चल जाता है, तो कई बार उसे जो पेनल्टी वो भुगतनी पड़ती है। और इसके ऑपोजिट हम देखते हैं इसमें कोई रूल रेगुलेशन नहीं होता। इसमें मैंने जस्ट फन के लिए लिखता है जिसका बैट जब बॉल उसके रेगुलेशन, अगर अगर गांव में कोई क्रिकेट खेलता तो जिसका बैट हो तो बोलता है मेरे मैं ही बैटिंग करूँगा सबसे पहले, तो इसमें कोई रेगुलेशन नहीं है, जिसका बैट जिसका बॉल उसके रेगुलेशन उसके ही रूल। तो <laughs> इसके आगे है स्टैंडर्ड इक्विपमेंट। दोस्तों जो sports और गेम में जो इक्विपमेंट यूज़ किए जाते हैं वो प्रॉपर स्टैंडर्ड के होते हैं और बहुत ही बढ़िया मटेरियल के जो इसमें इक्विपमेंट वो यूज़ किए जाते हैं। ऑपोजिट Play में कोई भी स्टैंडर्ड का इक्विपमेंट वो नहीं होता, जो मिल जाए <laughs> लाइक जैसे मैंने लिख दिया अगर कोई क्रिकेट खेला है तो उसको ब्रेक नहीं मिली है तो शुगर केन यानी कि गन्ना, बांस <laughs> जो मिल जाए टाइम पर वही इक्विपमेंट है। तो इसके साथ है और पाँच नंबर है प्रॉपर मेजरमेंट Play एरिया। दोस्तों जो भी Play एरिया जिस पे Play की जाता है sports, प्रॉपर मेजरमेंट होती है, कितनी उसकी चौड़ाई है, कितनी उसकी लंबाई, प्रॉपर मेजरमेंट होती है। और इसके अलावा इधर जो Play में हम बच्चे खेलते हैं, जो कोई भी खेलता है उसमें प्रॉपर कोई भी मेजरमेंट नहीं होता ऐसे जैसे खेत में चल के खेलने। आगे सिक्स नंबर हम देखें वर्ल्ड चैंपियनशिप में इसमें होता है ओलंपिक पूरे 200 से ज़्यादा देश जो पार्टिसिपेशन करते हैं ओलंपिक में। फीफा वर्ल्ड कप होता है, फुटबॉल का बहुत बड़ा वर्ल्ड कप होता है। और आगे जो क्रिकेट है, क्रिकेट के भी इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे मैच वो होते रहते हैं। और इसके ऑपोजिट हम देखते हैं Play में, इसमें मैंने जस्ट फन के लिए लिख दिया है संडे चैंपियनशिप और हॉलीडे चैंपियनशिप, यानी कि दोस्तों जब भी छुट्टी होती है तब खेलना शुरू कर देते हैं, ऐसे कोई चैंपियनशिप नहीं होती है इसमें। तो दोस्तों ये था आज का एक टॉपिक जो मेरे को लगता है आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा और मैंने बहुत ही इंटरेस्टिंग वे से समझाने की कोशिश की है। वीडियो अच्छी लगी, कुछ नया सीखने को मिला तो प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अपने दोस्तों का शेयर करें और बेल आइकन को भी हिट कर लें ताकि आने वाली नोट जो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ।